दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप UPP से जीते हुए पेसो को डireckly आप अपने Paytm phone पे या bank account में किस प्रकार से transfer कर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव पूरूप के साथ जूपी एप के जीत हुए पेसो को आपके सामने यहाँ पर लाइव ट्रांसपर करके दिखाने वाला हूँ इसलिए दोस्तो इस वीडियो को बिना इसकीप किये लैश्ट तक जरूर देखना और अभी तक आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर शे जरूर कर देना तो चलिए दोस्तो बिना टाइम बरबात के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो सीमपली दोस्तो यहाँ पर मैंने जूपी एपलीकेशन को ओपन कर लिया है ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जहां कि आप जूपी एपलीकेशन में लूडो सुप्रीम खेल सकते हैं उसके अलावा रहा पर लूडो खेलकर रॉयल इंफिल्ड वाइग जित सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर टूर्नामेंट्स कहल सकते हैं जूपी सूपर ओवर गेम खेल सकते हैं स्नेकें लेडर गेम्स कहल सकते हैं लूडो लीक खेल सकते हैं लूरो निंजा खेल सकते हैं उसके अलावा दोस्तो क्रिकेट टम करके यहाँ पर पेसा जित सकते हैं उसके अलावा दोस्तो आप जूपी एप में अपने फ्रेंड लोगों को रेफर करके भी यहाँ पर पेसा कमा सकते हैं आप दोस्तो आपने जूपी यहाँ पर गाम करके प आपको अकाउंट पर आजाना है, अकाउंट उपर आने के बाद कुछ इस प्रकार का उप्सन आजाएगा, तो simply आपको यहाँ पर एक वोलेड बैलेंस का उप्सन देखने को मिलेगा, तो simply आपको यहाँ पर वोलेड बैलेंस पर क्लिक कर देना है, जैसे ही वोलेड बैलेंस और क्लिक करोगे आप यहाँ पर टोटल बिलेंस देख सकते हैं आप के पास किपने रुपे हैं सीमपली मेरे पास यहाँ पर 849 रुपे हैं तो सीमपली यहाँ पर देख सकते हैं deposit case जिसमें से मेरे पास 804 रुपे हैं और winning balance मेरे पास 35 रुपे हैं केस बेक यहाँ पर reward 0 रुपए है और bonus reward मेरे पास 0 रुपए है तो simply दोस्तों इन पेसों को निकालने के लिए आपको करना क्या होगा यहाँ पर Vidra का option मिलेगा आपको simply Vidra पर क्लिक कर देना है उसके बाद जितने भी पेसे निकालना चाते है उतने पेसे को आप यहाँ पर select कर लिजे जैसा कि यहाँ पर मैं 35 रुपए निकालना चाता हूँ तो 35 रुपए को select कर देता हूँ उसके बाद यहाँ पर आएगा transfer to my UP wallet तो आपको इस पर नहीं करना है यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है उसके बाद यहाँ पर नीचे option आएगा विड़रा to my bank account आपको इस पर आना है और उसके बाद यहाँ पर edit विड़रा mods का एक option मिलेगा आपको इस पर click कर देना है click करना है यहाँ पर आपको अपनी phone पे की UPI ID डाल देना है फोन पे आप bank account की जिसमें भी आपको पेसे निकालना है अगर बेंक में निकालना चाहते है तो बेंक को यहाँ पर select कीजिए अपना विड़रा 35 रुपे का आपको simply इस पर click कर देना है जैसे इस पर click करोगे कुछ इस प्रकार का option आएगा तो simply दोस्तों यहाँ पर आपको करना चाहाँगा transfer to my UP wallet का option मिलेगा जिसमें बयाली सुर्पे लिकाओगा इस पर आपको कुछ भी नहीं करना है simply आपको नीचे वाले option पर विड़रा to my bank account पर click कर देना है जैसे इस पर click करोगे आपको यहाँ पर confirm का option आएगा तो simply विड़रा 35 रुपे पर आपको फिर से click कर देना है जैसे इस पर click करोगे आपका यहाँ पर विड़रा successful हो जाएगा simply आप देख भी सकते हैं यहाँ पर okay grade पर click कर देंगे और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पहले मेरे पास winning account अमाउंट यहाँ पर 35 रुपे थे लेकिन आप यहाँ पर 0 रुपे हो चुके हैं यानि मैंने जो भी पेसा निकालाता है वो ट्रांसफर हो चुका है और उपर से देख सकते हैं जूपी वोड़रा successful काम notification भी आ चुका है तो simply दोस्तों आप कुछ इसी परकार से जूपी एप में गेम्स खेल कर पे साथ जीत सकते हैं और उन पेसों को directly अपने PTM फोन पे या बेंक आकाउंट